नमस्कार साथियों सीजी जूप एजूकेशन के ओफिसेल यूटूप चैनल पर आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है साथियों छप्तिगर सहायक सिक्षक से जुड़ी हुई जानकारी है जिलेवार कितने कितने लोगों का चैन हुआ है सहायक सिक्षक में अभी कुछ देर पहले ही मैंने एक वीडियो डाला है जिसमें बताया हूँ कि सहायक सिक्षक के पात्र सुची जारी कर दिया गया है जिलेवार विभाग द्वारा तो आप जो भी साथी जिनका जिस जिले में नाम है कौन सा इस्कुल मिला है वो तो पता ही है आप पात्र हैं तो पात्रता सुची आप देख सकते हैं इस वीडियो में मैं चर्चा करूँगा कि कौन-कौन से जिले में कितने-कितने लोगों का सहायक सिच्छक में नाम आया है और दूसरी सूची में कौन-कौन से जिले में सबसे जादा पद देखने को मिल सकता है। मैं इन्ही दो विष्णियों पर इस वीडियो में चर्चा करूंगा तो जो साथी नए होंगे जल्दी से हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो चलिए सीधे वीडियो पर आते हैं जैसा कि आपको इस ख्रीन पर सो हो रहा है जिल्ले वार कुल चैनितों की सूची मैं साजा कर रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से तो अभी वर्तमान में जिन जिन जिलों में सहयक सिक्षकों की चैन हुई है कोरिया जिल्ले की मैं बात करूँ तो कोरिया जिल्ले में 86 लोगों का चैन हुआ है MCB मनिंद्रगर जिले में आपका 135 लोगों का चैन हुआ है जस्पूर जिले में 204 लोगों का चैन हुआ है अंबिकापूर जिले की बात करूँ तो अंबिकापूर जिले में 166 लोगों का सहयक सिच्छत में नाम आया है जगदलपूर की बात किया जाये तो जगदलपूर में सबसे जादा है 377 लोगों का चैन हुआ है दंतेवारा में 112 लोगों का चैन हुआ है बीजापूर की बात करूँ तो बीजापूर में साथियों आपका 153 लोगों का चैन हुआ है सुकमा जिले में 52 लोगों का नाम आया है कुंड़ा गाओं की बात करूँ तो दूसरे इस्थान पर कुंड़ा गाम है सबस्यादा पद में 358 पदों का नाम आया है नरायनपूर में 79 पदो पर सायक शिक्षकों को चैन दिया गया है ऐसे ही कांकेर में कुल 264 तीसरे इस्थान पर है जिन में चैन हुआ है तो इस तरह से कुल 11 जिलो का नाम विभाग द्वारा PDF के माध्यम से पात्र सुची में जारी किया गया है अब यहां सबसे पहली बात तुम्हें आपके बता दू कि कौन-कौन से जिलो का नाम नहीं आया है तो चुकि बस्तर और सरगुजा संभाग की जब हम बात करते हैं तो इन दोनों संभाग में खुल जिलो की संख्या देख सकते हैं सर्गुजा संभाग में सर्गुजा, मनंद्रगर, कोरिया, बलरामपूर, सूरजपूर और जस्पूर अर्थात सर्गुजा संभाग में 6 जिले आते हैं ठीक है ऐसे ही बात करूँ मैं बस्तर संभाग की तो बस्तर संभाग में कुल बस्तर, कॉंड़ागाओं, कांकेर, दंतेवार, नरायनपूर, सुकमा और वीजापूर अर्थात कुल साथ जिले आते हैं अर्थात कुल मिलाक कर 15 जिले होते हैं बस्तर और सरगुजा संभाग में अब इन 15 जिलो में 11 जिलो में यहाँ पर लास्ट सुची देख सकते हो 11 जिलो में कुल पदो की बात करूँ तो कुल 1976 लोगों का चैयन हुआ है अर्थात 1,976 लोग पात्र हुए हैं जिनको ज्वैनिंग लेटर कल अर्थात 25 सितंबर को दिया जाना है अब इन में कौन से जिला छूट रहे हैं तो देख सकते हो एक तो सरगुजा का नाम नहीं आया अर्थात लिष्ट में सरगुजा का नाम नहीं है सूरजपूर का नहीं है और जस्पूर का नहीं है एक बस्तर संभाग में बस्तर का इन चार जिलों में नाम नहीं आया यदि मैं मोटी मोटा यहां पर बात करूं साथियों 1976 लोग का है और यदि मैं चार जिलों की मैं बात करूं तो मान के चलूं यहां पर यदि एक हजार भी इन चार जिलों से हो जाते हैं तो लगभग आपका मान के चलिए तीन हजार, round figure मैं बात करता हूँ, तीन हजार तो तीन हजार लोगों का ही अभी प्रथम सूची में ज्वैनिंग ले रहे हैं मान के चलिए, ठीक है, तो लगभग आपका मान के चलो, तीन हजार मतलब 50% लोगों का ही प्रथम सूची में नाम आया है मान के चलिए, जिनका ज्यादा पद आ सकते हैं तो मैं आपको बता दू साथियों यहां आपका नरायनपूर जिला है जहां आपको ज्यादा पद देखने को मिल सकता है सुकमा में आपको ज्यादा पद देखने को मिल सकता है क्योंकि सुकमा जिला सवेदन सिल होने की वज़ा से कई सारे साथ ही जा गाओं और एक और आता है कांकेर जग्दलपूर कोंडा गाओं और कांकेर में भी आपको देखने को मिल सकता है क्योंकि यहाँ पर ज्यादा पध है तो ऐसे में पदों की संख्या भी ज्यादा है तो वहाँ पर और अधिक संख्या में देखने को मिल सकता है फिराल अभी तक तो पीडियेप हमें प्राप्त हुआ है, मतलब जु लिश्ट है, उनमें इन चार जिनों का अर्था, सरगुजा, सुरजपूर, जसपूर और बस्तर, इन ही चार जिनों का नाम mention नहीं था, साथियों, बाकी सभी जिनों का नाम mention हैं, तो सभी साथी देख सकते हैं, टूति सू तीन हजार साथियों का चैन होगा दूसरी सूची में तीक है उसके बाद अगर उनमें से बचते हैं और निसंदे बचेगा भी साथियों मान के चलिए यदी तीन हजार सीट बसता है दूसरी सूची में यदि उनका नाम आया इन तीन हजार में तो आप मान के चलो बारा सव से पंदरा सव सम्थिंग बारा सव आप मान के चलो तीसरी सूची के लिए रिक्त बचेगा हाँ लेकिन यहाँ पर एक चीजे है OBC की जो रिक्तता कम होती जाएंगे बहुत कम आपको ST में सबसे ज़्यादा सीट देखने को मिलेगा और OBC के सीट अब इधर तीसरी सूची में गिंती मातर के बच जाएंगे गिंती मातर के क्यों बचेंगे भाई क्योंकि OBC में वैसे भी सीट कम है और ये भरते चलेंगे तो तीसरी चोथी सूची में वो कम होते चला जाएगा और वो बहुत जल्दी वो कम्पलीट भी हो जाएगा तो ST वालों के लिए इसमें फायदा है साथियों क्योंकि ST वालों के सीट ज़्यादा बसता है एश्टी वालों के लिए ज़्यादा फायदा है उन्हीं के लिए सबसे ज़्यादा जो पध है वो देखने को मिलता है तो आप इसको विशेश ध्यान रखिए और इन चार जिला वाले साथी गबराएं भी नहीं अगर इनको काल लेटर वगर आप मिल चुका होगा तो बिलकुल आप जाईए PDF का इंतजार हम नहीं कर सकते हमें पता है ठीक है यदि आपके जिलों में किसी और अन्य साथी का नाम आया होगा तो वह साथी भी बिलकुल जाइए क्योंकि दुसरे का जब नाम आ जुका है तो आपको वहां पर जोइनिंग लेटर मिलेगा क्योंकि प्रथम सूजी के सभी चैनित और पात रूमि द्वारों को जोइनिंग लेटर दिया जाना है पोस्टिंग लेटर दिया जाना है तो बिल्कुल घबराने वाली बात नहीं है नाम भी नहीं आया है तो भी आप एक बार संपर कीजिए उसके बाद आप जा सकते हो जिला सिक्षा दिकारी कारला में कॉंटिक नंबर होता है आप वहां से भी संपर कर सकते हो इन चार जिला लिजिये और हमारे साथ सिक्षा विभाग में आप भी आये राष्ट की निर्मार में राष्ट की प्रगति में हम आप और हम सब मिलकर एक साथ कुछ अच्छा करेंगे जैहिन वनिमादर